दोस्तो अगर अभी तक आपने क्लाउन दा किलर होरर स्टोरी का पार्ट वन नहीं देखा तो सबसे पहले जाके उसे देख ले वरना ये वीडियो आपको पूरी तर ऐसे समझ में नहीं आएगी पिछली वीडियो में हमने देखा था शौन के स्कूटर का टायर बीट जंगल बे पंचर हो जाता है और शौन गुली बुली को कॉल लगा कर वहां बुलाता है तभी शौन को बीच रास्ते में एक बॉल दिखती है और शौन उस बॉल को पगड़ने के चकर में क्लाउन दा कि अंदर चला जाता है तभी वहाँ गुलि बुल्ली आते हैं लेकिन गुली बुली को शौन के स्कूटर के पास कोई नहीं दिखाई देता गुली बुली समझ जाते हैं क्लाउन दा किलर ने शौन को किड़नैप किया है और गुली बुली ने बाबा को कॉल लगा कर वہां इधर Mr. Meat, Evil Nund और Clown The Killer गुली गुली बुली और शौन को एक पुजडे में भरकर अपनी ट्रक पे डाल देते हैं और अब आगे की स्टोरी देखते हैं Evil Nund Mr. Meat, Clown The Killer गाड़ी में बैठते हैं और गुली बुली शौन को लेकर कहीं जाने लगते हैं इधर बाबा लावा की दुनिया में फसे हैं, बाबा को समझ में नहीं आ रहा कि यहां से बाहर कैसे निकले, तभी लावा की नदी से एक मगरमच बाहर निकल आता है, बाबा उसे देखकर बहुत जादा डर जाते हैं, लेकिन बाबा उससे कहते हैं, यहां से चले जाओ, वरन जाना मैं तुम्हें इतना मारूंगा कि तुम कहीं मुझ दिखाने लायक नहीं रहोगे। मैं सुनकर मगरमच बोला, बाबा मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। मैं यहां से निकलने का एक रास्ता जानता हूँ, मैं आपको वो बता सकता हूँ। बाबा ने कहा, अगर तुम्हें यहां से निकलने का रास्ता पता है तो जल्दी बताओ, मुझे गुली बुली और शौन को जाकर बचाना होगा। मगर मच ने बाबा से कहा, बाबा आपके पीछे जो नीला फूल है उसे तोड़ कर खा लीजिए, उस फूल को खाते ही आप अपनी दुनिया में लौट जाएंगे। मगर मच की बात सुनकर बाबा ने वो नीला फूल तोड़ कर खा लिया। उस फूल को खाते ही थोड़ी देर बाद बाबा अपनी दुनिया में आ जाते हैं। वहाँ आते ही बाबा ने देखा कि मिश्टर मीट क्लाउन दकिलर और इविल नन गुली पुली और शौन को ट्रक में डाल कर कहीं ले जा रहे हैं। बाबा को उनका पीछा करना होगा वरना वो लोग उन्हें कहीं लेकर चले जाएंगे। बाबा तोड़ कर अपनी बाइक के पास आते हैं और अपनी बाइक पे बैड़ कर उस ट्रक का पीछा करने लगते हैं। ये लोग बुली बुली और शौन को लेकर जंगल के बीचों बीच आते हैं। इस जंगल के बीच में तो एक लावा से भरी नदी है। लेकिन ये लोग बुली बुली और शौन को यहां क्यू लेकर आये हैं। इविल नन मिश्टर मीट और क्लाउन दा किलर ट्रक से उतरते हैं क्लाउन दा किलर ने मिश्टर मीट से कहा मिश्टर मीट गुली बुली और शौन को ट्रक से रीचे उतारो और उन्हें उस लावा से भरी नदी के उपर टांग दो क्लाउन दा किलर की बात सुनकर मिश्टर मीट ने ऐसा ही किया मिश्टर मीट गुली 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 और शौन को लावा से भरी नदी के उपर रसी से बांध कर टांग देता है गुली गुली और शौन को बहुत डर लग रहा है लेकिन ये लोग यहां से भाग भी नहीं सकते इन्हें जल्दी कुछ करना होगा इससे पहले ये लोग इन तीनों को इस लावा से भरी नदी में डाल दे लाउन दा किलर मिश्टर मीट से कहता है हम इन तीनों को थोड़ी देर में लावा से भरी नदी में डाल देंगे और इन्हें ऐसे ही तडपा तडपा कर मारेंगे मैं जैसे ही तीन तक गिनूंगा वैसे ही वो रस्ती काट देना उसके बाद ये लोग लावा वाली नदी में गिर जाएंगे इतना कहकर क्लाउन दा किलर तीन तक की गिन्ती गिनने लगा लेकिन इससे पहले क्लाउन दा किलर तीन तक गिन पाता वहां बाबा आ जाते हैं क्लाउन दा किलर इविल नन और मिश्टर मीट ये देखकर हैरान हो जाते हैं क्लाउन दा किलर ने मिश्टर मीट से कहा हम लोगों ने तो बाबा को धोके से लावा वाली दुनिया में भेज दिया था ये वापस कैसे आगे मिश्टर मीट के पास भी इसका कोई जवाब नहीं होता बाबा अपनी बाइक से उतरते हैं और क्लाउन दा किलर से कहते हैं लाउन दा किलर अगर गुली बुली और शौन को कुछ भी हुआ तो यहां मेरे से बुरा कोई नहीं होगा लाउन दा किलर मिश्टर मीट से कहता है मिश्टर मीट इसे भी इनकी तरह वहीं लटका दो ये सुनकर मिश्टर मीट बाबा के पास जाने लगता है मिश्टर मीट जैसे ही बाबा को हाथ लगाने जाता है बाबा ने उसे एक जोरदार पंच मारा इससे मिश्टर मीट को कुछ फरक नहीं पड़ा बाबा ये देखकर हैरान हो जाते हैं और समझ जाते हैं मिश्टर मीट बहुत ताकतवर है उसका मुकाबला ऐसे नहीं किया जा सकता इससे पहले बाबा कुछ कर पाते मिश्टर मीट ने बाबा को लाद मार कर दूर फेक दिया इविलन मिश्टर मीट और क्लाउन दकिलर ये देखकर जोर-जोर से हसने लगते हैं बाबा बेहोस हो चुके हैं अब बाबा गुल्ली बुल्ली को कैसे बचाएंगे, बाबा को जल्दी घोस में आना होगा, बाबा इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाले, बाबा दुबारा से उठते हैं, और बाबा अपने एक्स्ट्रीम मोड में आने की कोसिस करने लगते हैं, फूरी ही देर में बाबा एक बाबा ने उसका इस्तिमाल मिश्टर मीट पे किया लेकिन मिश्टर मीट नीचे जुग जाता है और बाबा का जादू गुली गुली के रसी पे जा लगता है इसे वो रसी तूट गई और गुली गुली और शौन लावा से भरी नदी में गिर गए बाबा ने ये क्या कर दिय बाबा ने तो गुली बुली और शौन को ही मार दिया बाबा का ध्यान उसी तरफ था अभी मिश्टर मीट आकर बाबा को पीछे से पकर लेता है जोस्तो आपको क्या लगता है क्या बाबा मिश्टर मीट को हरा पाएंगे और क्या बाबा दुबारा से गुली गुली को जिन्दा कर पाएंगे अगर आपको जानना है तो आपको देखना होगा पार्ट 3 पार्ट 3 देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे साथी साथ नोटिफिकेशन आइकन को आल पे सेट कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल पाएं